कि देखेंगे कि कैसे करके जो रिसेंटली एक arunachal Pradesh public service commission का तरफ से एक PGT का एडवर्टाइजमेंट निकला गया था। तो ढेर सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया है कि उसके ऊपर एक वीडियो बनाओ कि कैसे करके उसको अप्लाई करना है, यानी कि कैसे फॉर्म फिलअप करना है। तो पिछले वीडियो पे हमने क्या क्या देखा था कि आ, हमने यहाँ पे आ, इस वेबसाइट पे, ये arunachal Pradesh public service commission के वेबसाइट पे हमने One Time Registration Process को सीखा था पिछले वीडियो पे। तो वो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाला वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसको सबसे पहले जाके देखिए, उसका लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दूंगा। तो उसको देखने के बाद फिर आप इस वीडियो पे आइए तो आ, आपको अच्छे से समझेगा, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाला को कर चुका है। तो आज यहाँ पे हम सीखेंगे कि वो PGT वाला पोस्ट के लिए कैसे अप्लाई करेगा, अप्लाई करने का प्रोसीजर आज हम यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वही सेम चीज़ यहाँ पे फिर से वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करेगा। तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन वाला में क्लिक करके यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, ऑलरेडी रजिस्टर्ड और न्यू यूज़र। तो हम लोग को न्यू यूज़र यहाँ पे जाके करना होता है, पिछले वीडियो पे हमने डिस्कस किया था। तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे हम ऑलरेडी रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। हमने ऑलरेडी रजिस्टर करना सीख लिया था तो आप सबको पता होगा। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है ज़रूर से उसको देखिए, क्योंकि ये वेबसाइट पे हमें एक बार ही रजिस्टर करना पड़ता है, उसके बाद लाइफ टाइम आप कभी रजिस्टर करने का ज़रूरत नहीं होगा। जितना भी यहाँ से एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन आएगा तो उसको आपका वही सेम आईडी से लॉगिन करके इजी से अप्लाई कर सकोगे। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पहुँच के आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर को यहाँ इंटर करना है और ईमेल ज़रूरी नहीं है, ईमेल को छोड़ सकता है। उसके बाद यहाँ आपका पासवर्ड को इंटर करना है। उसके बाद आपको मेरा यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है, कैप्चा कुछ दिखाई देगा, उसको यहाँ फिल करना है। शायद मेरा नेटवर्क इशू है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन पे क्लिक करके लॉगिन करना है। हाँ अभी दिख रहा है, हाँ कैप्चा यहाँ पे है, यहाँ पे कैप्चा आएगा, उसको यहाँ फिल करके लॉगिन कर, कर देना है, ठीक है।
तो लॉगिन के बाद आपका इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। तो यहाँ पे आपको आपका प्रोफाइल यहाँ नज़र आएगा, यहाँ लॉग आउट करने का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे जितना एडवर्टाइजमेंट डिटेल्स जो यहाँ पे ढेर सारे होगा। तो इसको क्या करना है, आप स्क्रॉल अप करना है। तो यहाँ पे लास्ट पे आपका जो PGT वाला ऑप्शन जो यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ एक चीज़ ध्यान रखो, अगर आप मोबाइल पे ये सब जो कर रहे हैं बोलने से, तो यहाँ पे आपको एक ये राइट साइड कोने टॉप पे आपको यहाँ पे थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, उस थ्री डॉट पे क्लिक करना है और क्लिक करके इसको स्क्रॉल अप करना है। यहाँ पे डेस्कटॉप साइट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक चेक बॉक्स मिलेगा, उसमें चेक मार्क कर लेना है। तो ऐसे करके करने से ज़्यादा बेहतर रहेगा। और ऊपर से वो वो एडवर्टाइजमेंट पे वहाँ पे भी लिखा था कि मोबाइल से ना करे करके, तो आप इसको मोबाइल से कर रहे तो ये डेस्कटॉप साइट वाला को ओपन करके आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा ऑलरेडी है। उसके बाद यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है, यहाँ पे एरो है, उस एरो पे क्लिक करना है।
उस एरो पे क्लिक करके और यहाँ पे आपको प्रोसीड का देखने को मिलेगा, प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या होगा कि आपका पर्सनल डिटेल्स जो आपने रजिस्टर करते वक्त जितना भी आपका डिटेल्स डाला गया था वो सब यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ रखेगा। तो उसको आप यहाँ पे चेक कर लेना है एक बार, और यहाँ पे सब कुछ ऑटोमेटिकली आके रखा होगा तो उसको देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चीज़ देखना है, यहाँ पे आपको नाम साम वो सब ऑटोमेटिकली आके रखेगा। तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको दिखाई देगा और यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड फॉर, उसके बाद यहाँ पे आ, आप जो बीएड का पास हो, बीएड कंप्लीट कर लिया या बीएड का फाइनल ईयर एग्ज़ाम दिया है तो उसको यहाँ पे देख के करना है। तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे आ, वहाँ पे एम एम ए और एमएससी का ज़रूरी था। तो अब यहाँ पे अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिए देखना है। देख के यहाँ पे जैसे कि मैं एमए कर रखा हूँ तो यहाँ पे मैं एमए सेलेक्ट करूँगा। अगर आप एमएससी किया है तो एमएससी सेलेक्ट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पोस्ट अप्लाइड फॉर, यहाँ पे आप कौन सा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ ढेर ढेर सारे ऑप्शन दिया है यहाँ पे, जैसे कि PGT English, PGT Hindi, history ऐसे करके दे रखा है। तो मैं यहाँ पे PGT हिस्ट्री को सिलेक्ट करूँगा, तो आप अपना हिसाब से कर लीजिए। उसके बाद बीएड बीएड का यहाँ पे आप अगर बीएड का फाइनल ईयर एग्ज़ाम दिया है बोलने से तो आप आप एपीआर पे डाल सकते हो। तो ऑलरेडी बीएड कंप्लीट हो गया बोलने से तो आप पास्ट पे डाल सकते हो, यहाँ हाँ पास्ट पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बाकी जितना नीचे पे आ, पहले रजिस्ट्रेशन करते वक्त वो भी ऑटोमेटिकली के आके रखा होगा, तो वो सब चीज़ को आप, आप क्या करना है देख लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, यहाँ पे यहाँ पे विदर पास्ट और अपियर्ड इन क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, यानी कि आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितना चाहिए, एमए करने वाला चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ सवाल आ जाता है, जो एमए कंप्लीट कर रखा है तो वो यहाँ पे पास डालेगा, और जो एमए एग्ज़ाम को बीएड कंप्लीट करके एमए एग्ज़ाम को फाइनल ईयर एग्ज़ाम को दिया है तो यहाँ पे एपियर एग्ज़ाम एपियर वाला ऑप्शन पे आप क्या करेगा, सिलेक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना हिसाब से क्या करना है, सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बाकी जितना रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो भी डाला था वो सब चीज़ तो ऑटोमेटिकली आ रखा होगा। उसके बाद यहाँ नीचे पे लास्ट पे आपको सेवन नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, तो सेवन नेक्स्ट पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसको आप स्क्रॉल डाउन करेगा, तो यहाँ पे आपको फिर से वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन वाला वो जो आ, पहले जो जिस जिस का डिटेल्स आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करते वक्त एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपने जितना जितना का दे रखा था वो सब यहाँ पे ऑटोमेटिकली आके रखेगा। उसके बाद फिर इस PGT का रिक्रूटमेंट का अकॉर्डिंग इसमें एमए का चाहिए। तो पहले वाला में मैंने एमए का रजिस्टर करते वक्त एमए का डिटेल्स नहीं डाला था क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग हो रहा था। तो यहाँ पे फिर से एमए का मुझे डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप एमए का डाल लेना है, ठीक है। यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट एमए, उसके बाद यहाँ पे कौन सा ईयर में पास आउट हुआ है, कौन सा यूनिवर्सिटी से, आ, कितना रैंक आया है, परसेंटेज, ये सब देख के कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फिर आदर अदर क्वालिफिकेशन है और अदर क्वालिफिकेशन को आप कर भी सकते हो, छोड़ भी सकते हो, वो आप अपना हिसाब से कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे पे राइट साइड पे आपको सेवन नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है, ठीक है। उसके बाद सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फिर से आ, दो चीज़ आपको यहाँ पे आ, मिलेगा। आ, सबसे फर्स्ट वाला तो जो रजिस्टर करते वक्त वो आने वाला वो आके रखा हुआ होगा, तो उस चीज़ को आप जोड़ दीजिए। और यहाँ पे आपको जैसे कि आ, आप जनरल हो तो आपको मांगेगा कि नहीं पता नहीं, लेकिन अगर आप APPSC हो तो आप क्या करेगा, आपका APPSC सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो उसको इशू करने वाला कौन है उसको यहाँ पे इंटर करना है, यहाँ पे यहाँ पे इंटर करना है। जैसे कि आपका एसटी सर्टिफिकेट को इशू करने वाला एडीसी है तो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कमिश्नर लिखना है। अगर डीसी है तो डिप्टी कमिश्नर लिखना है, और सीओ है तो सर्कल ऑफिसर लिखना है। तो वो सब चीज़ को आप यहाँ पे देख के कर लेना है, ठीक है। उसके बाद फिर सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे लास्ट पे आपको आ, क्या आएगा, डिक्लेरेशन वाला आएगा। तो यहाँ पे फिर से पहले का जैसे रजिस्टर करते वक्त जैसे चेक मार्क दिया था, यहाँ पे हमें चेक मार्क देना है। उसके बाद फिर नीचे पे आपको सेवन नेक्स्ट का बटन है, वहाँ पे क्लिक करके सेवन नेक्स्ट पे कर देना है, सेवन नेक्स्ट, ठीक है। तो जैसे ही आप डिक्लेरेशन में चेक मार्क दे के सेवन नेक्स्ट क्लिक करे करेगा तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप रजिस्टर करते वक्त जो जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया गया था, जैसे कि पासपोर्ट, सिग्नेचर वगैरह, उसके बाद जो जो आपने अपलोड कर रखा था वो वो सब चीज़ रहेगा यहाँ पे। पर आपको यहाँ पे जो आपने अपलोड नहीं किया था वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। जैसे कि ट्वेल्थ का हो गया, उसके बाद ग्रेजुएशन का हो गया, फिर आपको बीएड का सर्टिफिकेट चाहिए, उसके बाद आपको एसटी सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है, ठीक है। तो ये सबको अपलोड करने के बाद आपको फिर से सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जितना आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड होगा सर्टिफिकेट जो, वो जो क्या होना है, पीडीएफ फॉर्मेट पे होना है। उसके बाद उसका फाइल फाइल का साइज़ जो है कि वन एमबी से ज़्यादा नहीं होना है, तो वो आप देख के कर लेना है। उसके बाद फिर आपको नीचे पे सेवन नेक्स्ट का ऑप्शन है, वहाँ पे सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करना है।
उसके बाद आप डॉक्यूमेंट्स पूरा अपलोड करके सेवन नेक्स्ट पे जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ, मेरा यहाँ पे वन फिफ्टी फ़ी है, तो वन फिफ्टी फ़ी को यहाँ पे
पेमेंट करने के लिए यहाँ पे प्रोसीड टू ऑनलाइन पेमेंट में क्लिक करना होगा और एप्लीकेशन को हम प्रीव्यू करेगा बोलने से यहाँ क्लिक करके प्रीव्यू कर सकता है। तो यहाँ पे प्रोसीड फॉर पेमेंट में जाने से तो यहाँ पे नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। उसके बाद इसको यहाँ पे आ, क्या है पे नाउ का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। तो पे नाउ का ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो पे नाउ का ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आ, कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा वेट करना है। तो यहाँ पे ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप आ, जैसे कि आपका क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे कोई यूपीआई का ऑप्शन नहीं है तो आप यहाँ से डेबिट कार्ड यहाँ पे क्लिक करना है। मैंने क्लिक कर दिया। तो डेबिट कार्ड पे क्लिक करके यहाँ पे कार्ड कार्ड का एटीएम कार्ड का नंबर डालना है और कौन सा अमाउंट को एक्सपायरी होगा उसको यहाँ से करना है, ईयर को यहाँ से करना है और यहाँ पे सीवीवी को फिल करना है। थ्री डिजिट का नंबर होता है, एटीएम का पीछे साइड पे रहता है। उसके बाद वो सब डाल के यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन में क्लिक करके आपको क्या करना है, आ, आगे प्रोसीड करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने से आपका बैंक बैंक में जो रजिस्टर वाला मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और उस ओटीपी को आप इंटर करके फिर आपका पेमेंट जो सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपका फॉर्म फिलअप प्रोसेस जो है कि कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, तो मैं यहाँ से आगे प्रोसीड नहीं करूँगा क्योंकि मैं इस PGT पोस्ट में अप्लाई नहीं करूँगा। ये जो मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ताकि आपको मदद मिल सके उसके लिए ये वीडियो बनाया है। तो मैं यहाँ से आगे प्रोसीड नहीं करूँगा, मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, तो ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, आप ये PGT का पोस्ट निकला है, इसका लास्ट डेट जो मार्च तक दिया था लेकिन एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं है। तो उसका पूरा पीडीएफ मैंने अपना Telegram चैनल पे डाल रखा है, तो वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे Telegram चैनल पे आप आ, क्या कर सकते हो, उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप खुद पढ़ सकते हो। वहाँ पे ढेर सारी चीज़ें हैं, एग्जाम पैटर्न है, क्या क्या होगा और बहुत सारा चीज़ है। और आप क्या कर सकते हो, इससे रिलेटेड और भी कुछ आपको कन्फ्यूजन होने से आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो या फिर आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। उसके बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे Feedback Form का लिंक दिया गया है, तो आप जैसे भी करके फीडबैक दे दीजिए ताकि आपका फीडबैक से हम और भी अपना वीडियो को इम्प्रूव करने के लिए काम करेगा। तो उसके लिए मेरा जो भी काम कर रहा है तो उसमें इम्प्रूवमेंट चाहिए होने से मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे इम्प्रूवमेंट चाहिए हो हो रहा है। तो उसके लिए आप लोग जितना भी मेरा वीडियोस को देखता है वो Feedback Form को फिल करके सबमिट कर दीजिए ताकि मुझे पता चले कि इस इसमें मुझे इम्प्रूवमेंट का ज़रूरत है। उसके बाद Telegram चैनल पे अगर आप ज्वाइन करके रखा हुआ है तो वहाँ पे भी आप प्रोफाइल का जगह पे क्लिक करके वहाँ पे आपको मिल जाएगा Feedback Form का लिंक, तो आप ज़रूर से फीडबैक दीजिए। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो आज के लिए इतना ही।